राधे राधे दोस्तों तो आज हम चल पड़े हैं चुलकाना धाम, जो है पानीपत में। तो देख सकते हैं आप डुडू को मस्ती करते हुए। और यहाँ पे आज हमने चुलकाना धाम जाने का बनाया है अपना प्रोग्राम। तो गाइस सुबह सुबह के छः बज रहे हैं, आप मौसम देख सकते हैं कितना अच्छा मौसम है, हल्की हल्की ठंड है। ये रहा हमारा रास्ता। एकदम धुंध वाला मौसम हो रखा है और बहुत ही हल्की ठंड है, कोई ज़्यादा ठंड नहीं है, पर ऐसे लग रहा है कि धुंध बहुत ज़्यादा गिरी हुई है। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, अभी चुलकाना धाम का कुछ भी नहीं पता, रास्ता भी हमें पूछना पड़ेगा। रास्ते में हम यहाँ केसर ढाबे में रुके हैं नाश्ते के लिए अपने, नाश्ता लंच जो मर्ज़ी कर लो। तो आप देख सकते हैं ये ढाबा भी बहुत अच्छा है गाइस। आज यहाँ पे रैली थी किसी मंत्री की, तो रास्ते सारे बंद थे, बड़ी मुश्किल से ये ढाबा मिला है जिसका रास्ता ओपन था, तो हम यहीं आ गए हैं। तो काफ़ी अच्छा लगा ये ढाबा भी। यहाँ पे केसर ढाबे बहुत सारे हैं गाइस, ये पहचानना मुश्किल है कि कौन सा असली है और कौन सा नहीं, पर ये वाला हमें अच्छा लगा। हम दो तीन जगह पहले भी रुके थे केसर ढाबे में, तो वो इतने अच्छे नहीं थे। तो यहाँ पे हमने किया ब्रेकफास्ट कम लंच, और उसके बाद हम आगे के लिए निकल पड़ेंगे। आप देख सकते हैं अंदर का व्यू, इसके अंदर भी रूम्स बने हुए हैं, अगर आपको प्राइवेसी चाहिए तो अंदर भी रूम है, ये देख सकते हैं आप। उसका डोर यहाँ से है और ये है इसका बाहर का लुक। तो काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पे हमने कम काफ़ी टाइम स्पेंड किया, उसके बाद रिलैक्स होके हम आगे के लिए निकलेंगे। और डुड्डू ने भी यहाँ काफ़ी मज़े किए हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे झूले वगैरह भी हैं साइड में। और ये आ चुके हैं हम चुलकाना धाम, ये है तोरण द्वार। तो आप देख सकते हैं गाइस, ये एक गांव में ही बसा हुआ है जो पानीपत में है। और यहाँ पे हम पहुँच चुके हैं मंदिर में। और ये है वो पीपल का पेड़ जिसमें बर्बरीक जी ने एक तीर से छेद किए थे। और यहाँ पे है श्याम कुंड, जो अभी पानी नहीं भरा हुआ था, जिसमें खाली कर रखा था। शायद श्याम जी के जन्मदिन के उत्सव में पानी भरेंगे। और ये है मंदिर। तो बहुत ही अच्छे से दर्शन हुए गाइस। यहाँ पे भीड़ बिल्कुल नहीं थी अभी, क्योंकि यही कहा जा रहा था कि अभी श्याम बाबा का बर्थ जन्मदिन आ रहा है, तो उस वक्त यहाँ काफ़ी भीड़ हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं ये है वो पीपल का पेड़। इसमें जब पत्ते नए आते हैं गाइस वो अच्छे आते हैं, लेकिन जैसे ही वो थोड़ा सा बड़ा होता है तो उसमें अपने आप छेद हो जाता है, जो यहाँ के एक सिक्योरिटी गार्ड ने हमें बताया। तो हर पत्ते में छेद है, ये सच्चाई है। और ये है बाबा जी के दर्शन। तो प्रेम से बोलो जय हारे के सहारे की जय, जय खाटू बाबा की।
तो हमने बहुत ही अच्छे से दर्शन किए। देख सकते हैं भीड़ नामात्र है। तो बहुत ही अच्छे से दर्शन हुए, पुजारी जी से भी दर्शन हुए। यहाँ पे आप देख सकते हैं पीपल के पेड़ पे हमने अपनी मन्नत का धागा बांधा और उसके बाद काफ़ी टाइम हमने यहाँ स्पेंड किया। तो देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा धाम है। तो आप अगर जाना चाहें तो आप ज़रूर जा सकते हैं। काफ़ी एरिया में फैला हुआ है ये और काफ़ी अच्छे से दर्शन हो जाते हैं गाइस। ये देखिए यहाँ पे रेलिंग्स बनाई है, जब भीड़ होती है तो इस रेलिंग से जाते हैं, अदरवाइज़ मंदिर का सीधा रास्ता है, वहीं से चले जाते हैं जब भीड़ नहीं होती। ये श्याम कुंड का गेट है, आप देख सकते हैं अभी ये लॉक किया गया है और श्याम कुंड को पूरा साफ़ किया गया है, जो शायद जन्मदिन के अवसर पर इसे पानी से भरेंगे। तो अभी तो ये बंद है, तो हम इसके बाहर से ही दर्शन करते हुए और देख सकते हैं आप यहाँ डुगू ने बहुत मज़ा किया और काफ़ी अच्छा भी है। ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा एरिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि भीड़ भी नहीं थी तो कोई ऐसा नहीं था। डुग्गू अपना लगा हुआ था कहीं भी जाने में आने में। ये देखिए।